नमस्ते friends and welcome to another session of Quick Fix Pro. आशा करता हूँ आप सभी लोग अपने घरों पे स्वस्थ होंगे, सुरक्षित होंगे। मेरी वीडियोस को लाइक करने के लिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आज हम बात करने वाले हैं इस डोर बैलेंसर के बारे में। कुछ लोग shocker भी बोलते हैं इसको, डिक्की के डोर का। तो इसके बारे में बात करने वाले हैं, क्या ये रिपेयर हो सकता है WD फोर्टी से या नहीं हो सकता है। तो मैं बता दूं प्रॉब्लम क्या आती है। प्रॉब्लम कई बार आती है, या तो ये होल्ड करके रख लेता है एक ही जगह में, मतलब आपकी डिक्की एक ही जगह में खड़ी रह जाती है, या फिर इतना लूज हो जाता है कि एकदम नीचे गिर जाता है। तो अगर तो ये लूज है तब तो आपको इसको रिप्लेस ही करना पड़ेगा इसको, पर अगर आपका ये होल्ड करके रख रहा है एक जगह में तो कुछ हद तक रिपेयर हो सकता है। उसका भी मैं आपको बता देता हूँ कि क्या करना है और क्या फ़ायदा उससे होता है या नहीं होता है, वो भी मैं आपको बता दूंगा, राइट। तो इस डोर बैलेंसर के बारे में बात करने वाले हैं, पर मैं आपको बता दूं इसको खोलने से पहले आपको कुछ बातें ध्यान रखनी है बहुत ज़रूरी में। इसको खोलना हालांकि बहुत ही आसान है, पर होता क्या है जब हम खोलते हैं तो ये नीचे गिर जाता है एकदम। तो आपको कुछ ना कुछ यहाँ पे सपोर्ट रखनी है पहले, या तो सपोर्ट रखनी है या तो किसी और बंदे को बोलना है कि इसको पकड़ के रखेगा यहाँ से, नहीं तो क्या होगा ना, ये एकदम धड़ाम से नीचे गिरेगा बहुत बुरी तरह में। तो यहाँ पे आप सपोर्ट रख लेंगे तो बहुत बढ़िया रहेगा, तो सपोर्ट आपके काम आने वाली है, या फिर किसी बंदे को बोलेंगे पकड़ने के बारे में। अब बात करते हैं इसको खोलने के बारे में। खोलने के लिए चाहिए आपको 12 नंबर का स्पैनर। तो 12 नंबर का स्पैनर है। सबसे पहले आपको ये वाला नट रिमूव करना है, ये आसानी से रिमूव हो जाएगा एंटी क्लॉकवाइज, और फिर उसके बाद में ये वाला नट रिमूव करना है। तो ये दोनों नट रिमूव करेंगे तब आपका ये बैलेंसर जो है आराम से खुल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है इसमें। और दूसरा बैलेंसर जो है आपका वो भी सेम तरीके से आपको 12 नंबर की चाबी से ही इसको रिमूव करना है। पहले इस नट को और फिर दूसरे नट को रिमूव कर लेंगे तो आसानी से खुल जाएगा। इसको लगाना थोड़ा ट्रिकी है, उसके बारे में आपको बता दूंगा मैं। तो खोल के मैं आपको दिखाता हूँ इसके कितनी ताकत लगानी पड़ती है नीचे जाने में। तो ये वाला मेरा लेफ्ट वाला है, तो ये आसानी से ऊपर आ जा रहा है। इसके अंदर में गैस भरी रहती है, तो इसको रिपेयर करना तो बिल्कुल नामुमकिन है। इसको खोलने की कोशिश बिल्कुल ना करें, बहुत खतरनाक ब्लास्ट होने वाला है। तो देख रहे हैं कितनी ताकत लग रही है इसके अंदर, इसमें गैस भरी रहती है अंदर में। होता ही है कि कचरा फील हो जाता है तब ये दिक्कत करता है। अब बात करते हैं इसको लगाने के बारे में। आपको क्या परेशानी आएगी कि ये लेफ्ट राइट दोनों एक ही होते हैं, तो अगर आपका ऐसे मुड़ा हुआ तो परेशान नहीं होना। आपको क्या करना है, इसको खाली टिल्ट कर लेना है। टिल्ट करने के बाद में आसानी से ये घुस जाएगा, मतलब आपको परेशान नहीं होना कि लेफ्ट वाला कौन सा राइट वाला कौन सा है। तो ये दोनों एक ही जैसे रहते हैं, इसमें कोई मतलब फ़र्क नहीं रहता है। अब बात करते हैं WD फोर्टी से इसको रिपेयर कर सकते हैं नहीं। तो इसके लिए आपको सबसे पहले इसका बूट रिमूव करना पड़ेगा। ये डस्ट कवर रहता है इसके अंदर में, तो इसको थोड़ी ताकत लगा के ऊपर खींच लेंगे तो बड़ी आसानी से बाहर आ जाता है। तो ताकत लगा के खींचेंगे, खींचने के बाद में इसमें WD फोर्टी गिरेंगे। तो काफ़ी वीडियो है इसकी WD फोर्टी के साथ में ठीक करने की। तो अगर जैसे मेरा है अभी बैलेंसर, अगर वैसा है आपका, मतलब उसमें गैस भरी पड़ी है, तब तो WD फोर्टी कुछ हद तक इसमें काम कर सकता है। मतलब कहने का मेरा ये है कि कुछ लिमिट तक इसको काम कर सकता है, पर इसका मतलब ये नहीं है कि बिल्कुल ठीक हो जाएगा ये, क्योंकि डस्ट चली जाती है अंदर में, अंदर गैस है यार, गैस हल्की फुल्की लीक करेगी तो बिल्कुल ही लीक कर जाएगी, प्रॉपर ही लूज़ हो जाएगा। मेरे में गैस एकदम प्रॉपर फिल भरी पड़ी है, पर फ़र्क सिर्फ इतना है कि ये एकदम पकड़ रखा है। तो WD फोर्टी गिरने के बाद में इसको हल्का हल्का ऐसे ऊपर नीचे मूव कर लेंगे, मूव करने के बाद में इसको थोड़ा सा छोड़ देंगे तो ये साफ़ हो जाएगा।
तो अब बात करते हैं कि WD 40 लगाने के बाद में इस पर कोई फ़र्क पड़ा है कि नहीं पड़ा है। तो आपको एकदम सच्चाई बताने वाला हूँ, इसमें कोई भी छुपा मैंने मतलब नहीं रखा है, कुछ भी छुपाया नहीं है मैंने। तो आप देख रहे हैं WD 40 लगाने के बाद में इस पर कोई फ़र्क नहीं पड़ा है, ये वहीं का वहीं वैसे का वैसा ही होल्ड कर रहा है। आप सोच रहे होंगे मैंने मतलब कुछ किसी बंदे को खड़ा किया तो ऐसा कुछ नहीं है, खाली अकेला ही मैं वीडियो बना रहा हूँ इसमें। तो एकदम वैसे का वैसा ही है, कोई भी फ़र्क इस पर नहीं पड़ा है WD 40 के लगाने के बाद में। अगर किसी ने आपको वो वीडियो दिखाई है तो बिल्कुल गलत दिखाई है, सच्चाई नहीं दिखाई उस बंदे ने। तो आपको क्या करना है, इसको चेंज ही करना पड़ेगा, रिप्लेस ही करना पड़ेगा अगर ऐसा आपके साथ में हो रहा है तो। तो आपको सच्चाई दिखाना मेरा फ़र्ज़ है, झूठ बोल के अपने सब्सक्राइबर में गेन करना बिल्कुल भी नहीं चाहता। मैं नहीं चाहता यार झूठ मूठ दिखा के आपको कुछ भी मतलब ना अपने सब्सक्राइबर गेन कर लूँ, वो मेरा मकसद बिल्कुल भी नहीं है। पहले चीज़ आजमाता हूँ मैं, करके देखता हूँ, करने के बाद में ही आपको उसका रिजल्ट बताता हूँ कि वो सही है या नहीं है, आपको अपनी गाड़ी में करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, राइट। तो अगर तो आपके पास में रेनो क्विड है तब तो आपको डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दे दूंगा, इसको आप खरीद सकते हैं आराम से और चेंज कर सकते हैं, कोई परेशानी आपको इसमें नहीं आने वाली है और बड़े आराम से ये आपका एकदम फर्स्ट क्लास हो जाएगा, ज़्यादा महंगा भी नहीं है। तो आशा करता हूँ ये छोटी सी वीडियो आपको पसंद आई होगी। मेरी वीडियोस को लाइक करने के लिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अच्छी सी वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।